प्यारे बच्चों, आप सभी का हिंदी की कक्षा में स्वागत है। आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक आओ हिंदी सीखें का अगला पाठ पढ़ेंगे, जो कि एक कविता है। कविता शुरू करने से पहले सभी बच्चे मुझे बताओ, घड़ी हमें क्या बताती है? हाँ जी, बिल्कुल सही, घड़ी हमें समय बताती है। बच्चों, समय बहुत ही कीमती होता है। अगर समय एक बार हाथ से निकल जाए तो वह कभी भी वापस नहीं आता। इसलिए हमें अपने सारे काम समय पर कर लेने चाहिए। बच्चों, क्या आपको पता है, जो बच्चे समय का सदुपयोग करते हैं वह हमेशा अपनी जिंदगी में सफल रहते हैं। हमारी आज की कविता भी समय पर है। कविता का नाम है ठीक समय। चलो बच्चों, कविता पढ़ना शुरू करते हैं। पाठ पाँच, ठीक समय। ठीक समय पर नित उठ जाओ। नित मतलब हर रोज। ठीक समय पर नित उठ जाओ, ठीक समय पर चलो नहाओ, ठीक समय पर खाना खाओ, ठीक समय पर पढ़ने जाओ, ठीक समय पर खाना खाओ, ठीक समय पर पढ़ने जाओ। बच्चों, तस्वीरों में देखो। ठीक समय पर मौज उड़ाओ, ठीक समय पर गाना गाओ, ठीक समय पर मौज उड़ाओ, ठीक समय पर गाना गाओ, ठीक समय पर सब कर पाओ तो तुम बहुत बड़े कहलाओ। ठीक समय पर सब कर पाओ तो तुम बहुत बड़े कहलाओ। तो बच्चों, यह थी हमारी आज की कविता ठीक समय। कैसी लगी यह कविता आपको? मजा आया ना? अब समय हो चला है गृह कार्य का। गृह कार्य में सभी बच्चों ने यह कविता सुंदर लिखाई में एक चार्ट पर लिखनी है और इस कविता को याद भी करना है। सभी बच्चों का धन्यवाद।